Welcome to VIGYAN CLASSES दोस्तों, मैं सुरेंद्र चौधरी आ गया हूँ भैया। आज अपना स्पेशल डे होने वाला है क्योंकि आज हम स्टार्ट करेंगे वुमेन एम्पावरमेंट, यानी अपने group discussion की क्लास का फर्स्ट टॉपिक आज अपन डिस्कस करने वाले हैं। भैया देखो, आपको करना क्या है, बेसिकली वहाँ पे आपको तीन से चार बार बोलना। जो अपन ने group discussion की एक क्लास ले ली उसमें अच्छी तरह से अपन ने समझ लिया है कि कौन से टॉपिक को कितने टाइम बोलना है, कौन से को नहीं बोलना। तो आप बेसिकली एक ही चीज़ रखना वहाँ पे कि आपको हर चीज़ तीन या चार बार ही बोलना है। तीन चार बार वो क्या होना चाहिए, तीन, जिसमें दो बार आप कारण बोलो कि क्या क्या प्रॉब्लम हो रही है और दो बार उनका सोल्यूशन बोलो। इसमें आपका group discussion आराम से क्लियर हो जाएगा। तो उसके लिए अपन कुछ पॉइंट लेके आए हैं जिसमें अपन क्या करेंगे, पहला पॉइंट होगा आपकी समरी का, और जो बचे हुए चार पॉइंट है उनमें से आप कोई दो पॉइंट उठा लेना और आगे बोल देना। ये उसके सिर्फ कारण है, इसका जो उपाय है वो आगे अपन देखेंगे। तो चलो भैया स्टार्ट करते हैं आज का पहला टॉपिक वुमेन एम्पावरमेंट को लेके, यानी महिला सशक्तिकरण क्या है। देखो पहले पढ़ो आप पहला वाला, women empowerment means make women powerful in our society. महिला सशक्तिकरण का मतलब होता है हमारे समाज में जो महिलाओं की स्थिति है उनको सुधारना और उनको मजबूती प्रदान करना। अगली बात करें सेकंड पे देखो, India is a man dominated society where men are think that women are their property, so men abuse them and beat them. इसका मतलब हुआ कि भारत एक पुरुष प्रधान समाज है जहाँ पे पुरुष सोचते हैं कि जो महिलाएं हैं वो उनकी उनकी संपत्ति है, उनकी जागीर है। इसीलिए जो पुरुष होते हैं महिलाओं को गालियाँ गाली गलौज करते हैं उनके साथ तथा उनको उनके साथ मारपीट करते हैं। In our society women are bearing many domestic problems for short time prestigious of their family. In हमारे समाज में जो औरतें होते हैं वो काफ औरतें होती है वो कई घरेलू हिंसाओं का घरेलू हिंसाओं का शिकार है या घरेलू हिंसा जो पारिवारिक समस्याएं उनको सहन कर रही है। क्यों कर रही है? For short time prestigious of their family, उनकी जो परिवार है उनकी एक क्षीण प्रतिष्ठा के लिए, एक क्षणिक प्रतिष्ठा के लिए। अगला देखो, there are many reason of women unempowerment like lack of education, family honour and many more. यानी वर्तमान समय में कई बहुत से कारण हैं कि इसके महिला सशक्तिकरण नहीं होने का। जो क्या क्या है, जैसे उनके शिक्षा का अभाव होना, पारिवारिक सम्मान और से बहुत से कारण है। अगला देखो, in present time many girl are torture by their in laws family for dowry. एक महिला, जैसे अपन बात करते हैं वर्तमान समय में हमने बहुत से केसेस देखने को मिल जाते हैं जिसमें लड़कियां सुसाइड कर लेती है वगैरह, या उनको ससुराल वालों की तरफ से एक टॉर्चर किया जाता है उनको, किसके लिए, दहेज के लिए। तो भैया ये भी एक कारण है जहां पे अपन को आवश्यकता पड़ रही है वुमेन एम्पावरमेंट की। अब देख से अब बात पढ़ेंगे अपन कि वुमेन एम्पावरमेंट को करने के लिए अपन ने क्या क्या किया, यानी वुमेन एम्पावरमेंट कैसे कर सकते हैं अपन। पहला है to make women powerful first we want to encourage the women confidence to facing the problem and solve it. सबसे पहले अपन कर सकते हैं महिलाओं को सशक्तिकरण करने के लिए उनका एक आत्मविश्वास, उनको मनोबल बढ़ाओ कि वो जो हो रही घरेलू हिंसा है उनका शिकार होने से बच पाए, उन समस्याओं का समाधान ढूंढ पाए, यानी उन समस्याओं को सामना सामना कर सके और अपनी जैसे सुसाइड वगैरह केसेस ना बढ़े। अगली बात करते हैं, women empowerment is very important for develop for developing country and India is also developing country, we know that. तो ये बोल रहा है कि महिला सशक्तिकरण एक विकासशील देश की एक बहुत ही महत्वपूर्ण जरूरत है। थर्ड देखो, our government also take many step to make women powerful like 33% reservation in election and launch many scheme. हमारी जो सरकार है, हमारी वर्तमान सरकार है और जो भूतपूर्व सरकार है, उन्होंने भी काफ़ी प्रयास किए महिलाओं को सशक्तिकरण करने के। जैसे बात करें उनको जो मतदान होते हैं, है ना, उनमें 33% का, है ना, इलेक्शन वोटों में 33% का रिजर्वेशन देने का और उनके लिए कई स्कीमें लॉन्च की हो। आप कोई भी स्कीम ले सकते हो, जैसे सखी हो गई, वैसी योजनाओं का आप नाम ले सकते हो। यहाँ पे एक चीज चौथा पॉइंट है कि ये तो हो गई गवर्नमेंट की बात, चौथा पॉइंट लिखा नहीं है, वो है कि we if we want to make women powerful first we want to give the proper education to each girl. यानी हमें उनको एक पारि जो परंपरागत रूप से उनको एक हर को उनको शिक्षा देना का बहुत ज़रूरी है वुमेनों को एम्पावरमेंट करने के लिए, महिला सशक्तिकरण करने के लिए। ये दो चीज़ है जो आप इन चीज़ों को आप यूनिवर्सल लाइनें ले सकते हो। यानी हम बात करें जो भी महिलाओं से रिलेटेड आया वहाँ पे आप ये बोल सकते हो, जो इससे आपका एक बहुत ही शानदार इंपैक्ट पड़ने वाला है। वो क्या है देखो, our idol Swami Vivekananda said that a bird can't fly with single wing, then how we can live without a women. ए नहीं आएगा यहाँ पे विदाउट वुमेन। यानी हम बात करें कि जो हमारे आदर्श हैं स्वामी विवेकानंद, उन्होंने कहा था कि एक पक्षी होता है वो एक अपने पंख के सहारे नहीं उड़ सकता, तो हम कैसे कल्पना कर सकते हैं कि हम एक औरत के बिना रहेंगे। ये क्या एक कोटेशन होता है वुमेन एम्पावरमेंट को बढ़ावा देने के लिए। और एक और है, in present time everyone want a good mother, good sister and a good wife, but they don't want a good child. ये आप जो बच्चों से रिलेटेड, गर्ल चाइल्ड से रिलेटेड आए, वहाँ पे आप ये चीज़ें बोल सकते हो। जो अपन आगे पढ़ेंगे डोवरी वगैरह से तो वहाँ पे आपको और शानदार तरीके से बता देंगे। तो भैया कैसी लगी अपनी फर्स्ट क्लास वुमेन एम्पावरमेंट को लेके जो अपनी group discussion की, इसके लिए कमेंट जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, वीडियो को लाइक जरूर करना, जिससे अपन पता चल सके हमें कि आप कितना सपोर्टिव हो हमारे लिए। तो भैया अगला टॉपिक जो अपना होने वाला सेक्सुअल हैरेसमेंट एंड ईव टीजिंग को जल्दी लेके मिलेंगे कल 9 बजे।